नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। इस बार का विधानसभा चुनाव काफी दिलचस्प दिख रहा है। हालांकि नतीजे अब बहुत ही जल्द सामने आने वाले और ये भी स्पष्ट हो जाएगा कि bihar का मुखिया कौन होगा, नीतीश कुमार या फिर एक बार bihar इस बार तेजस्वी यादव पर विश्वास करता है। हालांकि बहुत जल्द ये हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी हॉट सीट की बारी है। आपको लगातार हम दिखा रहे हैं कौन से सीट पर कौन आगे बढ़ता दिख रहा है। Imamganj की बात करें तो ये सीट खास इसलिए भी हो जाती है क्योंकि यहाँ से पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi चुनावी रण में है। हालांकि मांझी ने पूरी तैयारी की और वहाँ पर चुनावी रैलियां को भी संबोधित किया गया, चुनाव प्रचार भी किया गया, लेकिन वहाँ पर सिचुएशन क्या बना है, कौन आगे कौन पीछे, अब आपको बताते हैं। Imamganj की बात करें तो देखिए ईसीआई की तरफ से ये अपडेट सामने आया है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से जारी किया गया है। Imamganj सीट की बात करें तो विधानसभा क्षेत्र संख्या 227 है, जहां पर Jitan Ram Manjhi हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेक्युलर के ये मुखिया हैं, सुप्रीमो हैं और इस वक्त चुनावी रण में हैं। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के टिकट पर ये आगे बढ़ रहे हैं। उदय नारायण चौधरी जो कि राष्ट्रीय जनता दल के टिकट पर उस मैदान पर है, वो पीछे छूटते नजर आ रहे हैं। Jitan Ram Manjhi तकरीबन तीन हज़ार छः सौ चौवन वोटों के अंतर से आगे बढ़ते जा रहे हैं। और ये आपको 2015 का हिसाब किताब दिखाए तो 2015 में Jitan Ram Manjhi ने जीत दर्ज की थी। तकरीबन वोटों का जो अंतर था वो था उनतीस हज़ार चार सौ आठ। तो उनतीस हज़ार चार सौ आठ वोटों के अंतर से Jitan Ram Manjhi ने जीत दर्ज की थी और अभी वो उदय नारायण चौधरी को कठोर चुनौती देते दिख रहे हैं। तकरीबन तीन हज़ार छः सौ चौवन मतों के अंतर से वो आगे बढ़ते नजर आ रहे हैं। हालांकि Jitan Ram Manjhi की बात करें तो पहले महागठबंधन में उनकी पार्टी थी, लेकिन तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री के तौर पर इन्होंने स्वीकार नहीं किया। लगातार कोऑर्डिनेशन समिति की कोऑर्डिनेशन कमेटी की मांग इनकी तरफ से की जा रही थी, लेकिन वो पूरा होता हुआ नहीं दिख रहा था। तेजस्वी यादव की तरफ से कोई भी भाव नहीं मिल रहा था, जिसके बाद से मांझी ने घर वापसी की और फिर से एनडीए का दामन उन्होंने थाम लिया। एनडीए में वो शामिल हो गए। हालांकि उन्हें टिकट जेडीयू की तरफ से दी गई। जेडीयू ने अपने पाले से सात सीटें मांझी को दी, Jitan Ram Manjhi को वो सीटें गई और Jitan Ram Manjhi खुद Imamganj सीट से चुनावी रण में उतरते नजर आए। लेकिन आज जो स्थिति सामने आ रही है, वैसे में Jitan Ram Manjhi जीतते दिख रहे हैं। तकरीबन तीन हज़ार वोटों के अंतर से वो आगे चल रहे हैं और उदय नारायण चौधरी को कठोर चुनौती दे रहे हैं। हालांकि उदय नारायण चौधरी भी एक वरिष्ठ नेता हैं और इस बार Imamganj सीट से वो चुनावी मैदान में है। 2015 की विधानसभा चुनाव की बात करें तो उस समय भी Jitan Ram Manjhi ने वहां से जीत दर्ज की थी और इस बार भी रुझान उनके पक्ष में है। ऐसे में ऐसे ये जो स्थिति है वो स्पष्ट हो रही है कि Jitan Ram Manjhi Imamganj सीट पर जीतते दिख रहे हैं और वहां से वो आगे बढ़त बनाए हुए दिख रहे हैं। हालांकि नतीजे बताएंगे कि इस सीट पर किसकी जीत होती है और किसकी मात होती है। अब तक जो रुझान सामने आ रहे हैं वैसे में Jitan Ram Manjhi आगे बढ़ते दिख रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे news4Nation. नमस्कार।